ये वीडियो है आपका ये बाइसेप का पीक नहीं आ रहा है आप देख सकते हैं आप तो ये बाइसेप पीक लाने के लिए आपका जो पीक बढ़ाने के लिए आपको क्या करना है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं मैं गलतिया ना करें गलतिया करते रहोगे तो कभी वीडियो में आपको जानने को मिलेगा सबका पीक लाने के लिए वीडियो है कौन सी एक्साइज बैस्ट है और कितनी कितने सैट लगाने इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा चलिए शुरू करते हैं कि यह नाम स्वेल और आप देखरें स्वेल फिटनेस तो गाइज यह वीडियो इस्पेशली आपके लिए जैसे कि मैंने बताया कि यह वीडियो होने वाली यह बाइसे पीक के लिए तो बाइसे पीक बाइसे पीक कैसे आता है मैंने कैसे डेवलब किया है तो गाइस इस वीडियो में जानने को मिलेगा पहली गल्ती तो यार यह पंदरा-बारा-दस रेपिटिशन चोड़ दो क यह बूल जाओ यही चल रहे है जो बोलते हैं 15-12-10 ऐसा नहीं है वो अगर वर्क आउट कर रहे हो उसको मेरे कहने से प्लीज छोड़ दो आपको बाइसे का पीक चाहिए 21 लगाने है इसे पीक की जो एक्साइज है डंबल यह फीचर डंबल कल सिंगल डंबल कल यह स्टेंडिंग केबल जितनी भी एक्साइज हैं वह मैं आपको और वीडियो में बताऊंगा फिलाल के लिए मैं आपको यह बता रहा हूं कि यह 15-12 छोड़ दो 21 फिर उसके बाद 18 उसके बाद 16 उसके बाद आपको 14 एक्साइज आप करोगे तो यह चार से ज्यान रखें बाकि एक मैं करें तो आपका बैसका पीक जो है डवलप होगा डेफिनेटली तो आपको करना क्या है कैसे वरकाउट करना है मैं आपको दिखा देता हूं होना है थोड़ा सा आप देख सकते हो सामने यह आपको हाथ राइट हैंड अपने आपके इस नी पर रखना है और आपको यह अलब को अपकी सेबल रहेगी लाइक जिस लोली फुल इसे ही आपको दूसरे हाथ से करना यह पर नीज पर रहेगा थोड़ा बैंड वर रहोंगे लाइक जिस वां देख सकते हो आप में थोड़ा ट्रूइस कर रहा हूं यह यह देख सकते हो चो यह एक एक्साइज बहुत बहु अच्छी एक्साइज है मैं परफॉर्म करता हूं और आप देख सकते हो मेरे बैसे के पीक डवलप हो चुके हैं तो ऐसे ही आप अपनी वर्काउट में आपका जिस बाइसेप का वर्काउट है उसमें यह एक्साइज अड़ करें और चार सैट लगाएं पहलें वेट अपन मैक्सिम्म 10 kg पर आपको पूरे लगाने है थैंक यू सो मच फूर लव और सपोर्ट बेरे से करेक्ट रहने के लिए इंस्टागाम पर फॉलो कर सकते हैं डिश्क्रीन लिंक है थैंक यू सो मच गाईज लाइक शेयर कैसी लगी वीडियो कमेंट करते हैं थैंक यू